गूट मॉनिंग एवरिवन आज हम जो चेप्टर इस्टार्ट किया है इसमें 13 नमबर का चेप्टर जीता कॉन 11 चेप्टर में आज हम ये तिक्डम दास के कच्छवे खर्गोस की जो कहानी थी उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे और फिर इसके आगे के प्रस्म देखेंगे तिक्डम दास ने दूसरी सर्थ रखी दोड़ शुरू कराकर हम मतलब की प्रेस पोटो लेकर आएंगे और इस्थान पर पहुच जाएंगे जो प्रतियोगी दस किलो मेटर दोड़ का निस्थ इस्थान पर पहले पहुचेगा घोसित किया जाएगा तिक्डम दास ने तीसरी सर्थ रखी जो तिक्डम दास था उसने तीसरी सर्थ रखी पहले पहुचने वाले प्रतियोगी को विजेता घोसित किया जाएगा घोस्णा अंदिम और सर्मान होगी और इसकी कोई अपिल नहीं होगी इस दोड में हारे हुए प्रतियोगी को उसकी कौम की किसी सदर्थ से को फिर कभी भविस में दूसरी प्रतियोगी की को दोड ने के लिए देने का अधिकार नहीं रहेगा मतलब जो इस प्रतियोगी ता में हारेगा उसको किसी दूसरे व्यक्ति को देने का अधिकार नहीं होगा कच्छुआओं और खर्गोसों के बीच यह सदा सदा के लिए अंदिम और मान्य प्राप्त मुकाबला होगा खर्गोस खुसी से जोम उठा खर्गोस को लगा कि अब वह चीत चाहेगा और कच्छुआ हार चाहेगा यह तो यह तो वही चाहता था उसने भी तीसरी प्रस्थाव रखा क्या इस प्रतियोगी को टीवी पर नहीं दिखाया जाएगा खर्गोस ने बोला कि वर अंतिम स्थल पर विजय की मतलब छड़ों को टीवी पर दिखाया जाएगा प्रतियोगी का दिन और समय तय करके सभी चले गए लेकिन कच्छुआ का मुख्या अभी भी जुकाये चिंता क्रस्थ खड़ा था जो कच्छुआ का मुख्या था वो अभी भी उसको चिंता थी चाह कर भी वो सोड मुद्राओं के साथ अपनी चिंता मनुस्यों के इस्थान पर कर सकता था वकील तिक्डमदास ने उसे दीखा और वो सोच रहा था कि मैं अगर अपनी समस्य मनुस्यों को बताऊंगा तो मनुस्यों इतने लागची होते हैं कि बिना सोड मुद्राओं की हमारी हेल्प नहीं करेंगे और कल हम तालाब में आएंगे और बताएंगे कि कच्छुए की और से इस दोड में कौन दोड़ेगा अब तुम जाओ कच्छुए ने अपनी सारी सोड मुद्राओं उसने तालाब में रख दिया और जमादी अगले दिन वकील सहाब मतलब टहलते हुए आये और कच्छुए के प्रत्योगी चुनाओं के कर गये मतलब की तिकडम दास दूसरे दिन आया और कच्छुए को मतलब प्रत्योगी के रूप में घोशना कर दिया उसने निशित समय पर निर्धारित इस्थान से दोड़ प्रत्योगीता प्रारम होई पहली ही छलांग में खर्गोष कच्छुए से प्रतियोगा में मतलब प्रतियोगी तामें आगे निकल गया और रेफिर तिकडम दास ने यह हमाई फोटोग्रापी के बावजू जो समवात दाता थे टीवी पे उनकी चन्द मिन्टों में ही खर्गोष से मतलब आगे निकलने की तस्वीर दिखाए गई और जो बुजूर को कच्छुआ था वो मतलब उसको चिंता होने लगे थी जो मतलब उसको बोल रहे थे कि अगर इस बार हार जाओगे तो तुम कभी इसमें अगर तुम हार जाओगे तो तुम किसी भी प्रतियोगीता में भाग नहीं ले सकते इ दीरे दीरे सरकता चला आ रहा था चिंता होकर खरगोश दोल लगाने लगा इस बार इस बार उसने कम से कम समय में दस किलो मीटर की दूरी तै करने की ठाँ रखे थी खरगोश ने सोच लिया था इस इस टाइम में मतलब कम से कम दस किलो मीटर की दूरी करना है रास्ते में सोना तो दूर एक मिनट मतलब रुखना भी नहीं है खरगोश इसा बोला ठकने के लिए मतलब वह सोच रहा तक इस बैर में कच्वे को हरा दूँगा और मैं जीद जाओंगा तो हमेशा हमेशा के लिए हमारी बिचर हो जाएगी प्रेस पोटोग्राफर उसके भिन कोडों के मतलब खीच रहे थे और तिक्डमदास वकील के कुछ कच्वे को विजवतों को घोसित कर चुके थे इस बार फिर खरगोश दोड में कच्वे को हरा दिया इस बार उसने खरगोश को हरा दिया था प्राचिन कहावत है जेयों की तेयों बनी रही मतलब जैसे को तैसा दोड में खरगोश को चुए से मतलब हारता है यह सब कैसे हुआ यूवा क्करगोश की समझ से परे था जो युवा खरगोस था वो सोच रहा था कि यह सब अच्चानक कैसे हो गया उसको यह सब उस समझ में नहीं आ रहा था तलाग के किनारे कच्छवा के मतलब कच्छवा ने मिठाई बाटी अपनी जीत की मिठाई बाटी एक कच्छवा समाचार पत्र भी ले आया मतलब जो उसमें था एक गया और उसमें समाचार पत्र भाया उसमें बीजेता है मतलब कच्छवा के गले में माला डाले पड़े आकार का फोटो छपा था वह जीत गये थे फिर उनके गले में माला पड़ा था और उसका फोटो अकवार में छपा था और वह लाकर सभी को दिखा रहा था फोटो देखने सभी कच्वे पानी से बाहर निकल आये और कच्वे के मुखे ने विजेता कच्वे के भाई को मतलब फटका रहा तु पानी के अंदर जा तुस्से वकील साहब ने क्या कहा था कुछ दिन अपनी सूरत किसी को ना दिखाना मतलब जो कच्वे का मुखिया था उसमें एक कच्वे को बोला कि तुझे तिक्डम दास ने बोला है कि पानी के बाहर नहीं निकलना है पानी के अंदर ही रहना है कच्वा मतलब समुदाय मानों मस्तित और सोभाव के बिलक्षड के लिए मतलब हुआ जाने जाते हैं और इसमें यही हुआ कि हमें किसी को कमजोर नहीं समझना चाहिए और खरगोस हार जाता है और कच्वा लाश्ट में चीज जाता है अब यह नीचे है साब्दा टिपड़ी है इसको आप लोगों को लिखना है और याद करना है और मुहारे है कान पकाना मतलब सुनते हुए उपशाना यह आप लोगों को लिखना है मुह काला होना कलंक लगना और चुपी साधना का मतलब होता है चुप रहना टांग पसारना का मतलब होता है अधिकार जमाना यह सब आप लोगों को लिखना है नौट में और यह नीचे विया है कहावाद दिया है आबेल मुझे मार जान बुझ कर मुसीबत को आमंतरण देना इसका मतलब होता है और यह चेप्टर आज कंप्लेट हुआ आप लोगों को इसको रीड करना है फिर इसके प्रस्न उत्तर लिखने है और यह टिप पड़ी है इसको भी लिखना है आप लोगों को और यह मुहारे तो यहाँ पे लिखना ही है यह कान पकाना, मुह काला होना, चुप्पी साधना और टांग पसारना ये टांग पसारना का मतलब होता है अधिकार किसी दूसरे के सामान पे अपना अधिकार चमाना और इसका वाकी प्रयोग होगा कान पकाना सुनते हुआ उप जाना मतलब कि किसी की बाते सुनते सुनते कान उप जाती है इसा मूह काला होना जैसे कि कोई गलत काम करता है तो वो उसको गलत बोलते हैं तो उसका मतलब यह होता है मूह काला यह कंपलिट हुआ इसके स्वाध्य के प्रस अपने कल दिखेंगे आप लोग इसको रेड़ करना